People and history के लेटेस्ट Biography अलर्ट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। यह दास्तां है नए दौर के सबसे बेहतरीन संगीतकार जोड़ी nadeem shravan की।
मैं दिल की दिल में रखता हूँ, बस यही मेरा दोष है। जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है। जिसमें जितना प्यार है उतना वो खामोश है।
नदीम साहब का पूरा नाम नदीम अख्तर सैफी। जन्म हुआ 6 अगस्त सन 1954 में। श्रवण जी का पूरा नाम श्रवण कुमार राठौड़। जन्म हुआ 13 नवंबर सन 1954 में। नदीम मुंबई में माहिम दरगाह के नज़दीक रोजी कॉटेज में रहा करते थे और बचपन से ही ड्रम्स, बोंगोज इन सब का इन्हें शौक था। कुछ पड़ोस के लोगों के साथ इन्होंने एक छोटा सा बैंड भी बना लिया था। बाद में इनका परिवार मुंबई के बॉम्बे सेंट्रल इलाके की तरफ शिफ्ट हो गया। इनके पिता का बड़ा ज़बरदस्त बिजनेस था, वो बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट किया करते थे। मजगांव के सेंट मेरीज हाई स्कूल में इन्होंने पढ़ाई की। बचपन में नौशाद साहब, SD Burman साहब और महान संगीतकार जोड़ी शंकर जयकिशन के संगीत का नदीम पर काफ़ी गहरा असर हुआ। इन्होंने खुद संगीतकार जोड़ी शंकर जयकिशन के जयकिशन साहब को मुंबई के गेलोड रेस्टोरेंट में लाइव म्यूजिक प्ले करते देखा। और इनके जोड़ीदार श्रवण कुमार राठौड़, उनका जन्म हुआ राजस्थान के सिरोही इलाके में। श्रवण जी के पिता पंडित चतुर्भुज राठौड़ एक बहुत जाने माने शास्त्रीय गायक रहे। जब ये बहुत छोटे ही थे तब अपने पिताजी के साथ ये बंबई चले आए। बंबई में एक संस्था ने पंडित चतुर्भुज राठौड़ को म्यूजिक हेड बना दिया और पंडित जी के मशहूर शिष्यों में से महान संगीतकार जोड़ी कल्याण जी आनंद जी के कल्याण जी भाई रहे। घर पर बड़ा संगीतमय माहौल रहा करता था, पर जब श्रवण जी ने फिल्म आराधना देखी तब इनका मन मस्तिष्क बुरी तरह से हिल गया। इन्होंने अपने वालिद से कहा कि पिताजी, मैं तो फिल्मों का संगीतकार बनना चाहता हूँ। और तब इनके पिता ने इन्हें लाइट म्यूजिक की ट्रेनिंग भी दी। बहुत से साज थे जो श्रवण जी बचपन से ही बजा लिया करते थे, चाहे वो सितार रहा या फिर हारमोनियम और तबला। इनके दो भाई भी हैं जो संगीत की दुनिया में ही जुड़े और दोनों ही गायक बने, रूप कुमार राठौड़ और विनोद राठौड़।
इसी बीच श्रवण साहब के एक दोस्त ने कहा कि आइए, मेरे कॉलेज का एनुअल फंक्शन है, अगर आप आएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, मैं वहाँ पे गाना गा रहा हूँ। श्रवण साहब जब उस फंक्शन के लिए पहुँचे तो देखा स्टेज पर नदीम बैठे हुए हैं और कॉन्गो बजा रहे हैं। फंक्शन का जब इंटरवल हुआ तब नदीम और श्रवण की मुलाकात हुई और ये मुलाकात करवाने वाले थे हरीश बोपैया। इनके दोस्त ने ही कहा कि नदीम भाई आप भी म्यूजिक कंपोजर बनना चाहते हैं और श्रवण भाई भी, तो क्यों ना आप दोनों हाथ मिला लें और जोड़ीदार बन जाएं। दोनों के बीच बड़ी अच्छी बातचीत हुई। उसके बाद ये निर्णय लिया गया कि nadeem shravan के नाम से ये दोनों अब संगीत देंगे।
जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है प्यार, वो मुंह से तो कुछ भी न कहे पर दिल तो ये कहता है यार।
क्या एक बार प्यार से तू बोल, प्यार से तू बोल मेरे यार।
हालांकि दोनों के पास ही कोई फिल्म नहीं थी। श्रवण साहब शशाधर मुखर्जी साहब के ग्रुप में स्ट्रगल कर रहे थे और नदीम राज खोसला साहब के यहाँ। श्रवण साहब के पिता पंडित चतुर्भुज राठौड़ के दोस्त बच्चू भाई थे, जो एक भोजपुरी फिल्म बना रहे थे जिसका संगीत nadeem shravan ने दिया। संगीत पसंद किया गया और उसके बाद सन 1981 में इन्हें हिंदी फिल्म मिली मैंने जीना सीख लिया, जिसके गाने मशहूर गायक अमित कुमार ने गाए।
मोहब्बत हमने की है, मोहब्बत हमने की है, आज हम इकरार करते हैं। तुम्हें हम प्यार करते थे, तुम्हें हम प्यार करते हैं, तुम्हें हम प्यार करते थे, तुम्हें हम प्यार करते हैं।
उसके बाद इलाका, हिसाब खून का और लश्कर जैसी फिल्मों का संगीत भी इन्होंने दिया। इसी बीच इन दोनों की दोस्ती disco dancer, disco king Mithun Chakraborty से हो गई। मिथुन चक्रवर्ती ने गुलशन कुमार साहब और nadeem shravan के बीच के ताल्लुकात को काफ़ी बढ़ाया। किस्मत क्या क्या खेल खेलती है और अक्सर तब खुलती है जब आपको उसका एहसास भी नहीं होता। nadeem shravan मिलके एक एल्बम के लिए कुछ गाने रिकॉर्ड करना चाह रहे थे। वो गाने रिकॉर्ड होते गए एक के बाद एक। उम्मीद थी कि सिर्फ 8 गाने रिकॉर्ड किए जाएंगे, पर जब संगीत इतना अच्छा बनकर आया तो महेश भट्ट साहब का नाम भी गूंजा। यह निर्णय लिया गया कि अब इन गानों को लेकर एक फिल्म बनाई जाएगी। फिल्म बनाई आशिकी। इस फिल्म ने कुमार सानू और अनुराधा पौडवाल, इन गायक गायिकाओं की तकदीर तो बदली ही, साथ ही हिंदी फिल्म संगीत में एक ज़बरदस्त हंगामा खड़ा कर दिया। गुलशन कुमार का नाम चोटी पर पहुंच गया। nadeem shravan का कोई सानी नहीं था। गीतकार समीर के बोल बच्चे बच्चे की जुबान पर थे। राहुल रॉय और अनु अग्रवाल नए पोस्टर बॉय और पोस्टर गर्ल बन गए थे। सह कलाकार दीपक तिजोरी का भी खूब नाम हुआ। उसके बाद तो सफलता इन दोनों के कदम चूमने लगी।
मुझे देख के यूं तेरा मुस्कुराना, यूं नजरें मिला के यूं पल के झुकाना, सनम ये प्यार ही तो है।
दिल है कि मानता नहीं, सड़क, सैनिक, राजा, दिलवाले, राजा हिंदुस्तानी, फूल और कांटे, हर जगह nadeem shravan का ही नाम गूंज रहा था।
हाँ, पहली
यक बयक ये इतने बड़े नाम बन गए कि कहाँ तो एक फिल्म के लिए तरसते थे और कहाँ इन्होंने तकरीबन 250 फिल्म्स रिजेक्ट कर दी थीं। इन दोनों का सिक्का बोल रहा था, पर तभी एक ऐसी दुर्घटना घटी जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हिला के रख दिया। गुलशन कुमार साहब का मर्डर हो गया। तारीख 12 अगस्त सन 1997। मुंबई अंडरवर्ल्ड पर गुलशन कुमार के खून के छींटे थे और वो छींटे nadeem shravan के नदीम की आस्तीन तक पहुंचे। इल्जाम लगा कि कॉन्स्पिरेसी में नदीम का भी नाम शामिल है। उसके बाद वो ये देश छोड़कर चले गए। ऐसा बताया गया कि दुबई में इन्होंने अपना एक परफ्यूम बिजनेस शुरू किया। नदीम और श्रवण संगीत तो देते रहे, पर एक वक्त आया जब ये दोनों अलग हुए और हैरत होती है कि इन दोनों की साथ साथ आखिरी फिल्म आई, नाम था जिसका दोस्ती।
इतना भी ना चाहो मुझे कि मैं एक पल तुमसे दूर रह ना सकूं, यूं ना प्यार से देखो मुझे कि मैं दिल की बातें तुमसे कह ना सकूं।
इनके निजी जीवन की तरफ रुख करें तो पता चलता है नदीम का विवाह हुआ सुल्ताना जी से। शादी से इन्हें एक बेटी हुई साइमा और बेटा समर। श्रवण राठौड़ साहब के दो बेटे संजीव दर्शन आगे जाकर संगीतकार बने।
कि मैं हूँ बेटा ये है बाप, ध्यान लगा कर सुनिए आप। झूठी नहीं है बात, ये बात है बिल्कुल खरी। बाप नंबरी तो बेटा 10 नंबरी, बाप नंबरी बेटा 10 नंबरी।
इन दोनों ने जबरदस्त छलांग लगाई थी, अजब बुलंदियां छुई थीं, पर जितनी तेजी से इन्होंने वो बुलंदियां छुई उसी तेजी के साथ इनका नाम भी हिला। भारतीय सिनेमा का इतिहास महान संगीतकार जोड़ी nadeem shravan के नाम के बगैर सदैव अधूरा रहेगा।
जब एक लड़का किसी लड़की से मिले उसे हो जाता है प्यार।
वो मुंह से तो कुछ भी न कहे, पर दिल तो ये कहता है यार।
एक बार एक बार प्यार से तू बोल,
प्यार से तू बोल मेरे यार।
महान प्रतिभाओं के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.
प्यार से तू बोल मेरे यार, प्यार से तू बोल मेरे यार।